Everyone, welcome to my channel. मैं महेश राय स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। तो बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा था, सर हमें emrs का जो हिंदी सिलेबस है वो प्रोवाइड कराइए। मैं वो प्रोवाइड भी करवा चुका हूं, तब भी बहुत लोगों को प्रॉब्लम हो रही है। तो आपको सारी चीज़ें मैं यहाँ पे सिलेबस सब कुछ हिंदी में आपको बता दूंगा। जो emrs का जो सिलेबस है वो हिंदी में प्रोवाइड है, मैंने टेलीग्राम पे करवा दिया है, वहाँ से जुड़ के आप ये ले सकते हैं। बाकी जो वेबसाइट पे है वो इंग्लिश में है, ठीक है। हाँ, तो उसी को मैंने हिंदी में कर दिया है और आप सभी के बीच ये हिंदी पे है, ये भी मुझे कहीं से प्राप्त हुआ था। तो ये जो हिंदी में आपका है एकलव्य पब्लिक स्कूल का है, तो इसको मैं अच्छे से एक एक सिलेबस जो आपका सिर्फ म्यूजिक का, ठीक है ना, अभी जो मैं आपका जो बता रहा हूँ किस चीज़ के बारे में बता रहा हूँ, म्यूजिक का। अगर आप सब मुझे बोलेंगे सर हमें म्यूजिक का, यानी कि म्यूजिक का सिर्फ आपका कितने मार्क्स का होगा, 65 मार्क्स का होगा, ठीक है। 150 में से आपका सिर्फ 65 मार्क्स का होगा म्यूजिक का। तो अभी मैं आपको म्यूजिक का बता रहा हूँ, ठीक है। 60 आपको मैंने पिछली क्लास में मैंने आपको सब कुछ सारी जो emrs की म्यूजिक टीचर की वैकेंसी के बारे में सब कुछ मैंने उसमें बता रखा है कि कौन सी चीज़ कितने नंबर की पूछी जाएगी। तो 65 नंबर की आपकी म्यूजिक पूछी जाएगी, ठीक है। 150 नंबर का होगा, 120 नंबर का आपका जो पेपर होगा और 30 नंबर का क्वालिफाइंग होगा। क्वालिफाइंग में हिंदी, इंग्लिश, रीजनल लैंग्वेज होगा, 10-10 नंबर का, 40% लाना होगा। और आपका जो, जो जनरल पेपर होगा वो 10 नंबर की क्या होगा, जीए का, रीजनिंग का 10 नंबर का, आईसीटी का 10 नंबर का, टीचर एप्टीट्यूड का 10 नंबर का, सब्जेक्ट का 65 नंबर का, पेडोलॉजी का 10 नंबर का, एनईपी नई शिक्षा नीति का 5 नंबर का। तो अगर आपको सबका सिलेबस चाहिए तो वो भी मुझे आप कमेंट करके बताओगे, जिस जिस चीज़ को लेके ज़्यादा कमेंट आएगी तो उस पर मैं बना दूंगा वीडियो। जैसे कि इस पे मुझे कमेंट काफ़ी मुझे मिला कि हिंदी का सिलेबस नहीं है, आ, कुछ लोग यूट्यूब पे भी कर रहे थे या कुछ लोग टेलीग्राम पे भी पूछ रहे थे, मैंने वहाँ प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से जाके आप ले सकते हैं। और टेलीग्राम में मैंने बल्कि इसमें डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम का लिंक दे दिया है, ऑल म्यूजिक एग्जाम के नाम से टेलीग्राम है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें क्या-क्या पूछा जा रहा है। आप इस, इस सिलेबस में ना बहुत कुछ रिपीट कर दिया गया है, ठीक है, बहुत कुछ रिपीट कर दिया है। तो आप जब जो भी चीज़ को आप क्लियर करोगे ना तो उसको आप ना टिक टिक करते जाना, तो उससे आपको थोड़ी सी अच्छा, आप सब चीज़ समझ पाओगे। नहीं वरना इसमें ना बहुत चीज़ें इंस्ट्रूमेंटल का भी आपको करना होगा, वोकल का भी करना होगा, दोनों करना होगा, ठीक है। तो आप ये देखिए, क्योंकि इसमें अलग-अलग वैकेंसी नहीं आई है, इंस्ट्रूमेंटली अलग वैकेंसी और उसकी वोकल की अलग वैकेंसी आती है, तो उसका अलग-अलग होता है। इसमें एक ही बस म्यूजिक टीचर की आई है, तो आपको दोनों करना होगा, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है।
ज़्यादा प्रश्न कहाँ से बनेंगे? तो वोकल वालों के उसमें से ज़्यादा आपके प्रश्न बनेंगे, लेकिन इंस्ट्रूमेंट का भी आपको पूरा अच्छी तरीके से करना है जिससे कोई प्रॉब्लम ना हो। देखिए पहला क्या है आपका संगीत शिक्षक के लिए पाठ्यक्रम, संगीत विज्ञान और श्रुतियों का अध्ययन। देखिए पहला क्या है कि कंपन और आवृत्ति, पिच और वायलेट के साथ इसका संबंध, ठीक है, वाइब्रेटर, वाइब्रेटर है ये, हाँ, के साथ इसका संबंध। स्वर और ध्वनि के बारे में भी आपसे पूछा जाएगा, स्वर और ध्वनि की वाद्य श्रेणियां, तो ये पूछा जाएगा। आयाम, इमारती, लकड़ी, गुण और संगीत में और गैर संगीत में, ओवरटोन, स्वयंभू स्वर, संगीत और असंगति, संगति और असंगति, ठीक, ये भी आपसे पूछा जाएगा। स्वयंभू स्वर पूछा जाएगा। रागों के मुख्य प्रकार कौन-कौन से होते हैं वो पूछा जाएगा। अवशोषण, प्रतिध्वनि, ध्वनि की प्रतिध्वनि, हाँ, और अनुनाद, श्रुति की अवधारणा, इस पर अलग-अलग राय लोगों ने क्या-क्या दी है श्रुतियों के बारे में अलग अलग, सारंगदेव ने क्या कहा, आहवल ने क्या कहा, नारद मुनि ने क्या कहा, तो ये भी आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद इस पर अलग-अलग राय आपसे पूछे जाएंगे। लोचन, आहवल, पुंडरीक, रामामात्य, सोमनाथ आदि के अनुसार विभिन्न श्रुतियों पर शुद्ध और विकृत स्वरों का स्थान, ठीक है, तो ये चीज है। आपको एक चीज और बता देता हूँ कि मैं जब बोलता हूँ, स्पीड में बोलता हूँ, तो मेरी कुछ चीजें जो होती हैं, कोई वर्ड होता है वो फिसल जाता है, तो उसको थोड़ा सा मैनेज करना, वो मेरी दिक्कत है, तो उसको मैंने बहुत ज़्यादा ठीक किया है और आगे चल के फ्यूचर में वो और अच्छे से ठीक हो जाएगा। मैं भी आप में से ही एक हूँ। आगे देखिए क्या है कि व्यकटमुखी के बहत्तर मेलों के बारे में आपको अच्छे से जानना है। फिर भातखंडे के दस थाट के बारे में, आधुनिक बत्तीस मेल का तुलनात्मक अध्ययन भी आपको करना है। देखिए अगर आप ये सारा सिलेबस चाहते हैं तो ना आपको ये सब मिल जाएगा, अरिहंत की बुक में आपको मिल जाएगा, आपको राग परिचय आप पढ़ सकते हो, थर्ड और फोर्थ जो राग परिचय है उसमें आपको अच्छा खासा सिलेबस आपको मिल, थर्ड तो जरूर पढ़ना, सबसे पहले मैं आपको बोलूंगा थर्ड पढ़ो, है ना, सेकंड थर्ड आप जरूर पढ़ना, हाँ, चारों पढ़ लोगे तो और अच्छा सारा सिलेबस आपको मिल जाएगा। अरिहंत में आपको मिल जाएगा, विशारद, संगीत विशारद है, रत्नावली है, तो ये सब बुक्स हैं। अगर आप बोलोगे मुझे कि बुक्स के बारे में बताइए तो प्रॉपर मैं आपको बुक्स को लेके कि कौन सी बुक्स में सबसे ज़्यादा टॉपिक आपको मिलेंगे, सारा सिलेबस मिल जाएगा, क्वेश्चन पेपर के लिए क्या कैसे कैसे क्या करना है। अगर कमेंट जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा होगा तो वो चीज़ आप मुझे बताना, तो मैं आपको उस पर एक नई वीडियो में ले आऊँगा। और जैसे कोई एक जने क्वेश्चन, एक जने कमेंट करके जब कोई क्वेश्चन करता है तो आप बस उस क्वेश्चन को लाइक कर दिया करो जिस पे सबसे ज़्यादा लाइक होंगे। अगर आपका भी वो क्वेश्चन है तो लाइक कर दिया करो, तो आपका भी अगर वही क्वेश्चन है तो मैं उस पर बना दूंगा। अब देखिए आगे क्या है, रागों एवं तालों का अध्ययन। अब रागों और तालों का अध्ययन करना है, निम्नलिखित रागों का आलोचनात्मक विस्तृत एवं तुलनात्मक अध्ययन करना है। हाँ, तो आपका बहुत सारे हैं, सु, सुधा कल्याण है, ये कल्याण है लिख दिया गया है यहाँ पे, सुधा कल्याण है, देशकार है, कामोद, छायानट, गौड़ सारंग, जय जयवंती, रामकली, पूरिया, मारवा और सोनी है, एंड शंकरा भी है। इसके अलावा यहाँ पे देख रहे हैं न्यास, उपन्यास, अल्पत्व, बहुत्व, है ना, आविर्भाव, तिरोभाव इन द अबव राग बाई मेंस ऑफ उसके बारे में, ठीक है। तो ये कुछ एडिट नहीं हो पाया तो उसकी वजह से। बाकी नीचे आप देखिए, यहाँ पे अब मैं यहाँ कर रहा हूँ, यहाँ पे इस तरीके से लगा दो, समझ जाना वो लाइन में कर रहा हूँ। विभिन्न प्रकार की लयकारियों के साथ निम्नलिखित तालों का ज्ञान और दुगुन, तिगुन, चगुन, आड़ा, आड़ा से भी आड़ा ही दे रखा है, हम्म, आड़ मतलब कि आड़, आड़ ही दे रखा है, और तालों का लेखन। फिर उसमें तालों में आपका तीन ताल हो गया, एक ताल हो गया, रूपक, तीव्रा, सूलता, झुमरा, धामार और जट, जत ताल है ये, है ना, तो दे रखा है। जब भी इसको हम ये कन्वर्ट किया होगा ना इन्होंने, तो उन्होंने क्या किया होगा, कन्वर्ट करने में ना जो गूगल समझता है, गूगल सेंसर से जब इसे कन्वर्ट कर किया जाता है तो जो गूगल समझता है उस हिसाब से ही वो लिख के यहाँ पे देता है, ठीक है। तो कुछ चीजें गूगल भी नहीं समझ पाता, तो जैसे यहाँ पे जट है तो जत है वैसे, ठीक है, उस तरीके से आप वो हो जाती है। उपरोक्त रागों में, यहाँ पढ़ रहा हूं मैं, रागों में आलाप के साथ स्वरों के गीत लिखना, ख्यालों में तान, बोल्टन और ध्रुपद, बोल बाट है ये, बोल बाट और ध्रुपद और धमार में दुगुन तिगुन आदि, इस तरीके से आपको राग पहचानना आना चाहिए। अब वाद्य संगीत, संगीत विज्ञान और श्रुतियों का अध्ययन, श्रुतियों का अध्ययन अच्छे से कर लेना। और यहाँ पे आपका क्या है देखिए, कंपन, और ये फिर से ये वही रिपीट हो गया है, ये जो हमने ऊपर पढ़ा है ना वही पूरा यहाँ से यहाँ तक रिपीट हुआ है, देख लीजिए। कंपन, आवृत्ति, पिच, वाइब्रेटर के साथ इसका समध्वनि और स्वर के, तो ये पूरा यही हो अलग अलग है। देखो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो पूरा है ना ये रिपीट हो गया है। मैंने कुछ, मैं इसमें कुछ एडिट नहीं किया है, जैसा है वो इंग्लिश का आपका सेम मैंने उसको इसमें कन्वर्ट किया है, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ये सेम ऊपर यहाँ पे सिलेबस दिया गया है, देखिए ये देखिए आपको मैं दिखाता हूँ, ये यहाँ पे दिया हुआ है ना, तो ये इन्होंने क्या किया है, रिपीट किया है, इंग्लिश वाले सिलेबस में रिपीट कर दिया, पता नहीं ज्यादा दिखाने के लिए इन्होंने इस तरीके से ये रिपीट कर रखा है या कंफ्यूज करने के लिए, ठीक है। रागों एवं तालों का अध्ययन अब हम यहाँ करेंगे, वो सेम था तो उसको हम नहीं पढ़ रहे।
अब यहाँ पे देखिए क्या है, निम्नलिखित रागों का आलोचनात्मक विस्तृत और तुलनात्मक अध्ययन। तो ये भी आपका रिपीट है, यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये जो अभी हमने पढ़ा है इसको हमने पूरा अभी पढ़ा है। यहाँ पे देखिए आप, देखिए यहाँ पे है ना, ठीक है, यहाँ पे है, ये देखिए है ना, तो ये पूरा अभी हमने पढ़ा है। तो आगे हम इसके यहाँ पे देखिए, अब यहाँ से पढ़ते हैं। उपरोक्त रागों में न्यास, अल्पत्व, बहुत, तिरोभाव, आविर्भाव का स्वरों के माध्यम से चित्रण करना है। मतलब ये आपको ये सारी चीजें आना चाहिए। ये सारी चीज ना आप जैसे ये इस इसमें है तो इसमें से देख देख के नहीं, आप एक अपना खुद का सिलेबस अपने हाथ से लिख के बनाइए, ठीक है। विभिन्न प्रकार की लयकारियों के साथ निम्नलिखित तालों का ज्ञान, दुगुन, तिगुन, चौगुन, आड़ा, चौ, आड़ा, ये जैसे आड़ है, ये है ना, आधा लिख दिया है, तालों का अध्ययन आड़ है, ठीक है। अब त्रिताल, झपताल, चौताल, कहरवा, दादा, तिलवाड़ा, रूपक, तीव्रा, सुलताल, धमार और जतताल, यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो गया था, ठीक है। ये रिपीट हुआ है पूरा का पूरा। उपरोक्त रागों में आलाप, तोड़ा, तोड़स, झालस के साथ गतों के लिखना लिखना, दिए गए स्वरों से रागों की पहचान, बल्कि तोड़ा और झाला हम्म में लिखने भी आपको आना चाहिए, इनका मतलब यही है। उपरोक्त रागों में आलाप, तोड़, झाला के साथ गतों को लिखना आना चाहिए आपको और पहचानना आना चाहिए, है ना। ये झालस हो गया है, तो मैंने आपको क्या बोला, देखिए ये यहाँ में translate with Google Lens, Google Lens से इसे ट्रांसलेट किया गया है, ठीक है। तो गूगल लेंस को जो समझ में आया वो उसने ट्रांसलेट कर दिया। कुछ चीजें इसने जैसे होती है ना ट्रिपिकल, तो उसने उसको वो रीड नहीं कर पाया अच्छे से। अब यहाँ पे ताल वाद्य यंत्रों को पेशकार आपको करना, इसलिए मैं ये वीडियो क्लास लाया ताकि आपको जो इसमें प्रॉब्लम हो वो मैं आपको बता सकूं और अच्छी तरीके से आपको हिंदी में प्रोवाइड कर सकूं। तालवादी यंत्रों के पेशकार करने करने वाले उम्मीदवारों को महत्वपूर्ण विस्तृत और तुलनात्मक अध्ययन करना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे आपको देख लीजिए, यहाँ पे फिर से वो ताले हैं, तीन ताल, झपताल, रूपक, चौताल, सूल ताल है, वे तीव्रा है, तिलवाड़ा है, दादरा, कहरवा, पंजाबी और जत्ताल, ठीक है। तो ये इन्होंने दे रखा है। फिर हम नीचे पे चलते हैं, तो यहाँ पे देखिए इन्होंने इन्होंने क्या कर रखा है, उन्हें विभिन्न प्रकार के लयकारियों, तुका, तुकारस, ये तो रस, तुकारस ये कैसे कन्वर्ट हुआ है, परन है, ये पेशकार है, और आवर्तन, बाट, किसी, पलटा, रेला, लग्गी, लड़ी इत्यादि पता होना चाहिए। यहाँ उपरोक्त तालों में लागू हो उपरोक्त तालों में सभी मामलों के संकेत में लिखना और पहचाने गए बोल हैं। मतलब कि इसमें से अगर कोई भी चीज़ आपको समझ में नहीं आती तो ये तो आप लिखोगे अपने तरीके से, इसके साथ ही आप इंग्लिश का जो आपका सिलेबस है उसे भी लेके रखना, उसमें से अगर इसमें से जो समझ में आए वहाँ आके पढ़ के इसमें लिख लेना, कोई कंफ्यूजन आपको हो रहा हो तो, ठीक है। अब क्या है, संकेतन प्रणाली, पैमाने और संगीतकारों की जीवनी का अध्ययन। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि भारत खंडे और विष्णु दिगंबर और पश्चिमी, यहाँ पे आप पहली लाइन पढ़ा, पश्चिमी संगीत की स्वर प्रणाली, इन स्वरों में सरल गीतों का लेखन, लेखन इन सब इन सब चीजों का जो आपको लेखन करना है। वेस्टर्न नोट, नोट्स के विभिन्न प्रकार और अंतराल, समय, हस्ताक्षर, विभिन्न संगीत स्केल, आपको डायटोनिक स्केल, भातखंडे और पश्चिमी संगीत स्केल का तुलनात्मक अध्ययन भी आपको करना है। ये सारी चीजें ना मैंने राग परिचय में देखी हैं, तो वहां से आप कवर कर सकते हैं। बस राग परिचय में देखिए हर बुक में ना कुछ ना कुछ मिस्टेक होती है, तो राग परिचय में वादी संवादी में थोड़ा सा मुझे लगा कि उसमें प्रॉब्लम है, आ, मतलब कि वो ठा, मतलब कि राग का जो परिचय होता है ना उस उसमें कहीं कहीं उसमें मुझे प्रॉब्लम लगी है, लेकिन हर में होता है। अरिहंत में एमसीक्यूज गलत हैं, आप कोई भी ऐसे बुक उठाओगे तो हर बुक में आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम होता है। तो आपको सिर्फ प्रॉब्लम ये नहीं सोचना कि इसमें ये प्रॉब्लम है तो हम ये बुक पढ़ेंगे ही नहीं, ऐसा नहीं होता। हर बुक में कोई ना कोई प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगा। आगे देखिए हम क्या पढ़ रहे हैं, यहाँ तक हमने कर दिया हारमोनी और मेलोडी भी आपको पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद आपको वीणा के बारे में पढ़ना है, वीणा के वीणा पर स्वरों का स्थान क्या रहा है क्या नहीं रहा है, जो सब पढ़ना है। श्रीनिवास उत्तरी और दक्षिणी तालों पद्धतियों का तुलनात्मक अध्ययन करना है। भारतीय संगीत में विभिन्न विद्वानों और संगीतकारों का योगदान क्या क्या रहा है वो भी करना है, ठीक है। आपको मैं एक बात और बता दूं कि आप पूरा टाइम अपना सिर्फ म्यूजिक पे मत दे देना, वरना आप में से लिखवा लो कि आप फेल हो जाओगे। NVS में ऐसे ही होता है, लोग सोचते हैं जो कि हमारा सब्जेक्ट मजबूत होना चाहिए, जबकि सब्जेक्ट केवल थर्टी परसेंट ही पूछा जाता है। आप देख लीजिए कि डेढ़ सौ नंबर में से डेढ़ सौ नंबर में से सिर्फ पैंसठ नंबर का पूछा जा रहा है, है ना। 85 नंबर का कहाँ से पूछा जाएगा? आपका जनरल में से पूछा जा रहा है, रीजनिंग पूछा जा रहा है, जीए पूछा जा रहा है, आईसीटी पूछा जा रहा है, टीचर एप्टीट्यूड पूछा जा रहा है, पेडोलॉजी पूछा जा रहा है। तो ये सब भी आपको नई शिक्षा नीति में, में पूछा जा रहा है, हिंदी इंग्लिश पूछा जा रहा है, रीजनिंग लैंग्वेज पूछा जा रहा है। तो यही आपको करना है।
ठीक है, 85 जो है उस पे भी फोकस करना है, सब्जेक्ट को लेके सिर्फ मत रह जाना। ये भी अगर आप सब उनका भी आप चाहते हैं कि मैं उसका भी सिलेबस बता दूं आपको, तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं उस पर भी बना दूंगा, उस पर भी कोई कंफ्यूजन हो रही है तो। ये होता है ना कि जीए, जीए 10 नंबर का तो है, लेकिन जीए में हम क्या पढ़ें, रीजनिंग 10 नंबर का है तो रीजनिंग में हम क्या पढ़ें, ये इसका भी सिलेबस है और उस सिलेबस को भी मैं आप बोलोगे तो मैं टेलीग्राम पे भी शेयर करूंगा और आप सभी को उसको अच्छे से एक्सप्लेन भी कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे सब कुछ बता दिया। भातखंडे, विष्णु दिगंबर, तानसेन, अमीर खुसरो, फयाज खां की जीवनी, रविशंकर, पंडित राम सहाय, अहमद जॉन थिरकवा, कुदव सिंह, नाना साहब पानसे, इन सब का आपका जीवन परिचय अच्छे से करना है, संगीत में योगदान अच्छे से करना है। शैलियां और रागों का अध्ययन यहाँ पढ़ रहे हैं, ठीक है। गीत, गंधर्व गण, देसी संगीत, स्थिर मुखचलन, क्षिप्ति का निबद्ध अनिबद्ध गान, है ना, राग लक्षण, रागालाप, अलप्ती, स्व, क्या स्वर स्थान नियम, प्रचलित आलाप, हाँ, इसके अलावा निम्नलिखित जो रागों का आलोचना विवरण एवं तुलनात्मक अध्ययन, उसमें न्यास, अल्पत्व, बहुत, तीरोभाव एवं आविर्भाव, ये भी इसमें यहाँ पे दर्शाया गया है। देखो बहुत सारी चीजें होती हैं, अगर आपने NVS का एग्जाम दिया होगा तो ये आपका कवर होगा, उनको सिर्फ रिवीजन की जरूरत है। लेकिन अगर आपने NVS का एग्जाम नहीं दिया है, इसका मतलब है कि आपने अगर इसके अलावा आपने नेट का एग्जाम दिया है, NVS का नहीं दिया, कोई बात नहीं, अगर नेट का कभी एग्जाम आपने दिया है तो मतलब कि आपकी तैयारी होगी। ये सब, ये सब आपको जो मैं पढ़ रहा हूँ पता होगा कि कैसे क्या है नहीं है, क्योंकि इन्हीं में से क्वेश्चन आते हैं। NVS जिन्होंने दोनों की तैयारी की है, मान लो कोई एनवी, NVS में भी की तैयारी कर रहा था और नेट की भी तैयारी कर रहा था, ठीक है, तो उनके चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे क्वालिफाई करने के। इसके अलावा जिन्होंने नहीं किया है, ना नेट ही दिया है ना वही दिया है, ग्रेजुएशन बेस पे ये आया हुआ है, तो ये ना सोचे कि उन्हीं का होगा, क्योंकि वैसे लोग क्या होते हैं कभी-कभी अपना एटीट्यूड में रह जाते हैं और वो सब रह जाते हैं। हम्म, तो आपको जो सिलेबस है उसके अनुसार तैयारी करनी है, अगर उसके अनुसार आप तैयारी करोगे तो आप जरूर कर पाओगे। आगे देखिए क्या है, ललित दरबारी, अड़ाना, मियाँ मल्हार, गौड़ मल्हार बहार, उसका मुल्तानी, देसी जोगिया, विभास, ये आपके राग हैं जो मैंने अभी आपको यहाँ पे बताया। विभिन्न प्रकार की लयकारियों के साथ निम्नलिखित तालों का भी दुगुन तिगुन चौगुन ये सब आपको करना पड़ेगा, सिर्फ आड़ इसमें इंगित है, इसके अलावा नहीं है कुछ। आगे देखिए यहाँ पे चौताल आड़ा आड़ा चौताल का लेखन, ये हमने पढ़ रखा था, पीछे पढ़ा था ना हमने भी, वही है। त्रिताल, एक ताल, झपताल, चौताल, कहरवा, दादरा, तिलवाड़ा, रूपक, तीवरा, सूलताल, झुमरा, दादरा एंड जत पंचम सवाली है, पंचम सवाली ताल है, ये जत ताल है होना चाहिए, हाँ ये जत ताल है, एंड है बीच में, यहाँ पे वो नहीं कर रखा, ठीक है। तो ये चीज है थोड़ी सी जो अच्छे से और थोड़ा सा ये हो पाता तो और अच्छा होता, लेकिन इससे भी आपकी हेल्प हो जाएगी, क्योंकि इसे हिंदी में प्रोवाइड तो उन्होंने किया नहीं है, इंग्लिश में किया है। तो इंग्लिश को अगर हम हिंदी में करेंगे तो थोड़ी बहुत तो प्रॉब्लम होगी। देखिए अब यहाँ पे आ जाते हैं, भारतीय संगीत की विभिन्न शैलियों के वर्णन के साथ तुलनात्मक और विस्तृत इसका अध्ययन करना है। ध्रुपद, धमार, ख्याल, ठुमरी, टप्पा, चतुरंग, तराना, त्रिवट आदि और उनका विकास उपरोक्त रागों में आलाप, तान, बोलबाट आदि के साथ और ध्रुपद, धमार के विभिन्न लयकारियों के साथ गीतों के स्वर लिखना, दिए गए स्वरों से रागों की पहचान, किसी भी संगीत विषय पर लघु निबंध भी होना चाहिए। तो ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए जो बहुत जरूरी है, ठीक है। और इसको मैंने आपको जो कहा है वो जरूर करना। इसको आप अपने हाथों से एक कॉपी पे एक सिलेबस लिख लेना आप, क्योंकि इसमें कुछ चीजें रिपीट हुई हैं। आपको ना ये लगेगा कि ये सिलेबस तो बहुत बड़ा है, हाँ ज्यादा बड़ा नहीं है। जब आप अपने हाथ से तैयार सिलेबस करोगे ना, हाँ तो तुम समझ जाओगे हाँ चलिए ये रिपीट हो रहा है, हम ये नहीं लिखना है हमें, ये रिपीट नहीं हुआ है, ये ये लिखना है हमें। तो इस तरीके से आप अपने हाथ से लिखोगे तो फिर आपके लिए थोड़ा हल्का हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप इसमें से करना चाहें तो उसमें भी कुछ नहीं, लेकिन हाथ से लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा है। वाद्य संगीत के बारे में यहाँ पे बोला गया है कि भातखंडे, विष्णु दिगंबर और पश्चिमी संगीत में संकेतन प्रणाली, इस नोटेशन में सरल गेट्स का लेखन, पश्चिमी नोट्स, स्वरों के विभिन्न प्रकार के अंतराल, समय, हस्ता, ये भी रिपीट हुआ है, ठीक है। एक लाइन रिपीट हुई है। फिर यहाँ से पश्चिम, यहाँ पे डायटोनिक स्केल, पाइथागोरस नहीं हुआ था, Pythagoras scale, tempered scale, major scale, minor scale आदि भातखंडे और पश्चिमी संगीत के स्केल की तुलनात्मक अध्ययन, पंडित के अनुसार हारमोनी और मेलोडी, वीणा पर, वीणा पर नोट्स वे श्रीनिवास के बारे में भी इसमें बताना है आपको ना, बल्कि आपको जो वीणा के स्वरों पे श्रीनिवास और आहुबल का क्या रहा है वो भी आपको पढ़ना है। श्रीनिवास उत्तरी और दक्षिणी तथा पद्धति के विभिन्न विद्वानों के योगदान का तुलनात्मक अध्ययन एवं भारतीय संगीत के संगीतकार। हम्म तो यहाँ पे देखिए ये थोड़ा हिंदी ही में रह गया, ये क्या है यहाँ पे लिखा हुआ मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये आपका देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बायोग्राफीज, आपको इसको बताना पड़ेगा परिचय। हम्म, तो भातखंडे, विष्णु दिगंबर, तानसेन, अमीर खुसरो, फयाज खां, ओमकार नाथ ठाकुर, अलाउद्दीन खां, पंडित रविशंकर, पंडित राम सहाय, अहमद जॉन थिरकवा, कुदव सिंह, नाना पानसे होगा, ठीक है। तो ये सारी भी चीजें आपको कर लेना है, है ना। तो आपको क्या करना है ना, जो परिभाषित चीजें हैं उसके लिए अलग सिलेबस, ये वाला जो मैं हो रहा है उसी का बता, परिभाषित चीजें उसके लिए अलग लिख लेना। जो आपका ये जीवन परिचय वाले बार बार रिपीट हो रहे हैं, अलग अलग हो रहे हैं, उसमें अलग लिख लेना। जीवन परिचय और उनका संगीत में क्या योगदान है वो इसमें से पूछेंगे, वो अलग लिख लेना। फिर राग का अलग लिख लेना, ताल का अलग लिख लेना। तो इस तरीके से आप अलग अलग करके लिखोगे ना तो और भी चीजें आपकी होगी। मतलब कि एक पेज में आप एक चीज लिखो, दूसरे पेज में दूसरा, तीसरे में तीसरा, ठीक है, या एक पेज में दो करके लिखो, तो इस तरीके से आपका हो पाएगा। ये थोड़ी सी वीडियो ज़्यादा लंबी होगी तो जिन लोगों को प्रॉब्लम हो रही है वो जा भी सकते हैं, वरना अच्छे से देखें। मैं बीच बीच में मुझे कौन सी चीज़ कब याद आके मैं कब बता दूं मुझे भी नहीं पता होता, ये स्किप करके आप ना देखा करें, ठीक है। इससे फिर बहुत सारी चीज़ें रह जाती हैं। फिर आप जो चीज़ मैंने वीडियो के माध्यम से आपको बता रखी होती है वो चीज़ फिर आप दोबारा कमेंट में आकर पूछते हो, क्योंकि वो चीज़ आप नहीं देख पाते। फिर नीचे देखिए, शैलियाँ, बाज, राग और ताल का अध्ययन, फिर गीत गंधर्व, देसी संगीत, मुखचालन, अक्षिप्ति का निबद्ध और अनिबद्ध गान के बारे में, राग लक्षण, राग आलाप, रूप का आलाप, आलापति, स्वर स्थान नियम, प्रचलित आलाप और तान, जमजमा, मीड, सूत, जोर, आलाप, तोड़ा, ये सारी चीजें आपसे यहाँ पे पूछी जाएंगी। निम्नलिखित रागों का आलोचनात्मक, विस्तृत और तुलनात्मक अध्ययन, उसमें न्यास, अल्पत, बहुत, तिरोभाव और आविर्भाव का चित्रण के साथ, ये भी यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं कौन कौन से राग, और भी कुछ राग हैं जो अलग से हैं। विभास, ललित, दरबारी कान्हड़ा, आला, अड़ाना, फिर मियाँ मल्हार, गौड़ मल्हार, बाहर, तोड़ी, मुल्तानी, देसी और जोगिया। दिए गए स्वरों से राग की पहचान करना, आपको स्वर दे दिए जाएंगे और उसमें से आपको बताना होगा कि कौन सा राग है। निम्नलिखित कथाओं का, कथनों का, कथाओं यहाँ पे लिखा है, का ये आड़ा चौताल हो गया आपका, एक ताल, दीप, इन तालों का भी ज्ञान होना चाहिए आपको, है ना। आड़ा चौताल, एक ताल, दीपचंदी, धमार, फरोदस्त है ये, है ना, फरोदस्त ताल, पंचम सवाली, कुंभ, शिखर, इनका भी आपका होना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे फिर से ये दूसरा ताल रिपीट हुआ ना, पहले अलग हुआ था इस बार, तो इसलिए मैंने आपको कहा कि ताल के लिए आप अलग से लिखोगे, राग के लिए बल्कि आप समझ जाओगे ये राग का पैटर्न बता रहे हैं तो राग में जाके लिख लो, ताल का बताएं तो ताल में जाके लिख लो, ठीक है। आपको लिखना पड़ेगा तभी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा आपका अच्छे से, ठीक है।
आगे देखिए यहाँ पे क्या है, ताल वाद्य यंत्रों की पेशकार करने वाले उम्मीदवारों को निम्नलिखित तालों का महत्वपूर्ण विस्तृत और तुलनात्मक अध्ययन करना होगा। ठीक है, आड़ा चौताल, एक ताल, पंचम सवारी, परोदस्त, धमाल, कुंभ, शिखर, मत ताल, धुमारी, दीपचंदी और ये अद्धा ताल, अद्धा ताल होता है वो, है ना। तो ये देखिए फिर से रिपीट हुआ ताल, तो ताल इसमें ज्यादा रिपीट होगा आपका। फिर हुए उन्हें भी पता होना चाहिए कि पर, परन, तिहाई, कायदा, पलटा, रेला, पेशकार, मुखचालन, ये सब चीजें क्या होती है, चौपल्ली, चक्रदार बोल, फरमाइश, है ना, लोम विलोम, ये सब सारी चीजें, चारबाग, स्तुति के बोल, झुलना के बोल, उपयुक्त तालों में धमार और में आपका तिहाई, एक होता है दमदार तिहाई और एक होता है तिहाई, तो ये भी आपको दमदार इसमें बोला गया है। दिए गए बोलो, अब यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे देखिए दिए गए बोलों द्वारा ताल को पहचानने की क्षमता, ताल को आपको पहचानना होगा, राग और ताल से क्वेश्चन बनेंगे अच्छे खासे। सभी मामलों को नोटेशन में लिखना, सभी मामलों को नोटेशन में लिखना, और ये याद रखना कि इसमें जीरो पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग भी होगी, तो आपका तुक्का नहीं लगने वाला, ये भी आप याद रखना। आगे देखिए क्या है कि किसी भी संगीत विषय पर एक लघु निबंध, बैठक को वादन की शैलियों और घरानों का ज्ञान, विभिन्न लयकारों, लयकारियों में ताल को लिखना आना चाहिए, विभिन्न प्रकार के संगीत वाद्य यंत्रों और उनके वर्गीकरण की प्रणाली का ज्ञान भी आपको होना चाहिए। ठीक है, यहाँ तक हुआ, आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, संगीत का इतिहास तथा रागों एवं तालों का वर्गीकरण। तेरहवीं शताब्दी ईस्वी तक प्राचीन काल में संगीत का संक्षिप्त इतिहास, तेरहवीं शताब्दी तक, मतलब कि सारंगदेव जी तक जो इतिहास रहा है वो राग और तालों के वर्गीकरण के साथ जातीय रागों का विकास, मध्यकालीन और आधुनिक काल में संगीत का संक्षिप्त इतिहास प्रबंध, भारतीय शास्त्रीय संगीत का पुनर्द्वार, हिंदुस्तानी और कर्नाटक संगीत, कर्नाटक संगीत प्रणाली की तुलना, उसके बाद संगीत के विकास एवं प्रसार में आधुनिक विज्ञान का प्रभाव, मतलब कि आधुनिक विज्ञान क्या समझ रहा है इससे, क्या क्या उसका प्रभाव रहा है, ये भी आपको बताना पड़ेगा। मतलब कि सिर्फ हिस्ट्री से नहीं पूछा जाएगा, आपको पॉलिटिकल मसलों पे भी पूछा जाएगा और विज्ञान से भी क्वेश्चंस बहुत सारे बनेंगे। ठीक है, विज्ञान से मतलब क्या, संगीत विज्ञान से। ठीक है, हिस्ट्री का मतलब क्या, संगीत इतिहास से। हाँ, संगीत किसी भी सामान्य विषय पर निबंध भी आपसे पूछा जा सकता है, ये ऐसा ऐसा यहाँ पे लिखा हुआ है।
अब यहाँ पे पढ़ते हैं न्यास अल्प चित्रण, ये आपको करना है। बार बार एक ही चीज रिपीट हो रही है, आप ये भी देखना होगा, है ना। निम्नलिखित रागों का आलोचनात्मक, विस्तृत और तुलनात्मक अध्ययन भी आपको करना है, ये भी यहाँ पे बोल दिया गया है। फिर आपको देखिए यहाँ पे राग का एक पोर्शन आ गया है, यहाँ पे श्री पूरिया, धनाश्री, बसंत, परज, हिंडोल, चंद्रकोश, शुद्ध सारंग, मधुवंती, बागेश्वरी, जौनपुरी, माल, गुंजी। तो ये सारी चीजें आपको राग के सेक्शन में लिख लेना है, ताल के सेक्शन में ताल का, ग्रंथ का सेक्शन का ग्रंथ में, और उसके बाद जो जीवन परिचय का जो सेक्शन है उसमें जीवन परिचय में आपको लिख लेना है। आपको लिखना ही पड़ेगा, वो आपको अपने हाथों से सिलेबस तैयार करना ही पड़ेगा अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर चाहिए तो। आप फिर नीचे देखिए विभिन्न प्रकार की लयकारियां, आड़ा, चौतार, ब्रह्मताल, लक्ष्मी सहित निम्नलिखित का ज्ञान आपको यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद हम नीचे चलते हैं तो व्यवहारिक मंच प्रदर्शन है ना, आपको आना चाहिए। उसके प्रत्येक राग में एक द्रुत ख्याल और निम्नलिखित रागों में कम से कम पांच विलंबित ख्याल, श्री वसंत, परज, पूरिया, धना, धनाश्री, हिंडोल, चंद्रकोश, शुद्ध सारंग, मधुवंती, बागेश्वरी, जौनपुरी, मालगुंजी। उम्मीदवारों को आधे घंटे के लिए पाठ्यक्रम के रागों में से अपनी पसंद का मंच प्रदर्शन करना होगा। उन्हें एक ठुमरी की रचना की होगी। तो प्रैक्टिकल का देखो इन्होंने ना व्यवहारिक जो लिखा हुआ है, व्यवहारिक मंच प्रदर्शन, ये इन्होंने इसमें उठा के अभी डाल दिया है, जबकि अभी थ्योरी की क्लास होगी और इसमें इंटरव्यू नहीं दिया गया है, लेकिन इंटरव्यू इसमें होगा। इसमें इंटरव्यू का कोई भी सेक्शन में कहीं भी लिखा हुआ नहीं है नोटिफिकेशन में कि आपका इंटरव्यू होगा। देखो जैसे देखो आ, आ, आप देखिए, जैसे मैंने आपको अभी इंटरव्यू के बारे में बताया, अब जिन लोगों ने स्किप कर दिया उनको पता ही नहीं चलेगा, स्किप करके जिन्होंने देखा होगा। तो ऐसे ही मेरे दिमाग में बहुत सारी चीजें आती हैं, वो मैं आपको फिर बताता हूँ। हाँ, तो इंटरव्यू है वो नोटिफिकेशन में अच्छे से सुना करो, नोटिफिकेशन में कहीं नहीं दिया गया है कि इंटरव्यू आपका होगा। हाँ, तो इंटरव्यू नहीं होता। अब लोग कहते हैं कि इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू होता है, होता है। तो जो भी NVS में हुए ना, उनसे जाके पूछे कितना पूछा गया था उनसे, वो आपको बोलेंगे ज्यादा नहीं पूछा गया। ठीक है, तो इंटरव्यू होता है वो नाम के लिए इंटरव्यू होता है। ठीक है, तो आप अभी इस पे ही ध्यान दीजिए अच्छे से। चलिए उसके बाद होगी बात अभी संगीत का इतिहास तथा रागों और तालों का वर्गीकरण प्राचीन काल से लेकर तेरहवीं, अभी देखिए मैंने अभी पढ़ा ऊपर तेरहवीं शताब्दी वाला ये पढ़ा ना मैंने, यहाँ पे देखिए, यहाँ कहीं पे ऊपर मैंने देखिए यहाँ पढ़ा, यहाँ पे देखिए ये मैंने पढ़ा ना, तो ये अब हम नहीं पढ़ेंगे, ये रिपीट हो गया फिर। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखिए क्या है कि उम्मीदवारों को आधे घंटे के लिए पाठ्यक्रम के रागों में से अपनी पसंद का मंच प्रदर्शन मंच प्रदर्शन करना होगा। उन्हें एक ठुमरी की रचना भी गानी होगी। मतलब कि ये आपका प्रैक्टिकल का आपका यहाँ पे बताया गया है, लिख बताया गया है। फिर नीचे क्या है, संगीत का इतिहास तथा रागों एवं तालों का वर्गीकरण, नाट्यशास्त्र, बृहदेशी संगीत रत्नाकर के विशेष संदर्भ में तेरहवीं शताब्दी ईस्वी प्राचीन काल संगीत का संक्षिप्त इतिहास, जातियां रागों का विकास, मध्यकालीन संगीत का संक्षिप्त इतिहास, भारतीय शास्त्रीय संगीत का जो दोबारा उसका निर्माण हुआ वो, उसके बाद हिंदुस्तानी संगीत पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, संगीत के किसी भी सामान्य विषय पर निबंध। तो ये आपका प्रैक्टिकल का भी इसमें दे दिया गया है। आप जब इंग्लिश का भी देखोगे तो वो भी आपको इसमें मिलेगा, ठीक है। तो फिर आप देखिए यहाँ पे फिर और भी चीज़ है, न्यास, अल्पत, बहुत, आविर्भाव, तीरोभाव, ये आपका ऊपर रिपीट हुआ है कि चित्रण संगीत शैलियों का निम्नलिखित रागों का आलोचनात्मक, तुलनात्मक विस्तृत अध्ययन, श्री पूरिया धनाश्री बसंत परज हिंडोल माल चंद्रकोश शुद्ध सारंग मधुवंती बागेश्वरी जौनपुरी मालगुंजी। तो ये सारी चीजें हैं। फिर उत्तर, फिर नीचे आपका देख लीजिए, यहाँ पे आपको यहाँ पढ़ रहा हूं मैं, उत्तर और दक्षिण के संगीत की विभिन्न शैलियों का आलोचनात्मक आलोचनात्मक अध्ययन, संगीत के विभिन्न घराने, ग्राम, मूर्छना, विभिन्न प्रकार के गमक गतों के स्वर लेखन, किसी भी गत को किसी भी राग में रचने की क्षमता आप में होनी चाहिए। नीचे आ रहा हूँ, विभिन्न प्रकार की लयकारियों के साथ निम्नलिखित तालों का ज्ञान और दुगुन तिगुन चौगुन आड़ा चौताल, सॉरी आड़ आड़ के बारे में भी लिखना आपको आना चाहिए। आड़ कुआड़ और दाढ़ी यहाँ पे बोला गया है। आप सब मुझे ये दाढ़ी किसे कहते हैं इसके विषय में आप मुझे बताना, मैं देखना चाहता हूँ आप में से किसको बताए। अब यहाँ पे देखिए नीचे क्या है कि बसंत रुद्र लक्ष्मी गजझंपा पस्तो ब्रह्म, हाँ ताल के बारे में यहाँ पे बोल दिया गया है। यंत्र, अब देखिए बार बार पूछा जा रहा है ना, अब ये नया आ गया तो उसमें इंक्लूड कर लेना, इसको भी थोड़ा सा पढ़ लेना, ठीक है। पेशकार करने की उम्मीदवारों के विभिन्न प्रकार के बाज और टेबल और पखावज की शैलियों को भी जानना चाहिए और पेशकार तिहाई तुका तुकारस किशोर, यहाँ पे क्या लिखा हुआ, त्रिपल्ली चौपल्ली चक्रदार बोल, यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लेना, ये थोड़ा सा ज्यादा धुंधला हो गया है। हम्म, फरमाइश परन कमली परन लोम विलोम, हम्म, स्तुति के बोल, है ना, ये मैंने ऊपर बता दिया है आपको, ये ब्रह्मताल, अष्ट मंगल, गणेश ताल, मणि ताल, ये ऊपर मैंने आपको बता दिया, तो ये भी आपको अच्छे से कर लेना है। तो यही था। बार बार देखिए इसमें कितना बड़ा दे दे दिया गया है सिलेबस, लेकिन आप जब इसको बार बार ये रिपीट हुआ है इसमें चीजें, ठीक है, इस सिलेबस में बार बार चीजें रिपीट हुआ है। जब आप इसको करोगे ना, देखिए इतना इतना बड़ा सिलेबस है, जब आप करोगे ना तो ये दो पेज में आपका आ जाएगा सारा सिलेबस, ठीक है। ये आपका दे इतना सारा दिया गया है तो ये नहीं होगा, सिर्फ आपका दो पेज में ही आपका सारा सिलेबस आ जाएगा। तो इसको आपको क्या करना है, अपने हाथ से सिलेबस आपको बनाना है। सब कुछ इसमें से लिख लीजिए, ग्रंथ को एक में लिखना, परिभाषित शब्द को एक में लिखना, और जिसकी व्याख्या करनी है उसको एक में लिखना, जीवन परिचय को एक में लिखना, है ना, इंस्ट्रूमेंटल वाली चीजों को अलग से लिखना, उसके बाद आपका जो राग हो गया उसको अलग से, ताल को अलग से, है ना। तो ये सारी इस तरीके से विभाग बना के आप सारी चीजों को लिख लेना, तो आपको ना स्पष्टीकरण आप में ज्यादा होगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी जो मुझे बतानी थी, जो आप सबको कंफ्यूजन हो रही थी बहुत सारी कि क्या है नहीं है, कैसे लिखा हो गया है ये वो। तो आपको पता ही कि यहाँ पे आपको मैंने अभी दिखाया, ये ट्रांसलेट विथ गूगल लेंस से हुआ है, तो जितना गूगल लेंस ने कर दिया उतना कर दिया हिंदी में। तो ये सारे इंग्लिश को हिंदी, इंग्लिश को डालोगे हिंदी में हो जाएगा, इतना हो पाया। तो सारी चीज़ें आपके सामने ही हैं, सारा सिलेबस है और सभी करिए। और ये सिर्फ जो आपका आएगा वो कितने मार्क्स का होगा, 65 मार्क्स का होगा, ठीक है, ये आप याद रखना, 65 मार्क्स का होगा आपका सब्जेक्ट। इसके अलावा जो आपका 85 मार्क्स का होगा वो आपका जनरल होगा, ठीक है। तो जनरल को भी आप अच्छे से तैयारी करें। अगर आप मुझे बोलेंगे कि जनरल का भी सर हमें बताइए, हमें नहीं पता कि जीए में क्या पढ़ना है, रीजनिंग में क्या पढ़ना है, वरना तो आप कुछ भी उठा के पढ़ने लगोगे रीजनिंग में, आईसीटी में कुछ भी उठा के पढ़ने लगोगे। अगर आपको वो डेप्थ में जानना है कि हमें कौन-कौन से टॉपिक सिर्फ पढ़े हम, हम्म, तो वो भी सिलेबस वेबसाइट पे उपलब्ध है। आप मुझे बोलोगे तो वो सिलेबस भी ले आऊँगा और उसे अच्छे से एक्सप्लेन भी मैं आपके सामने लाके कर दूंगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी जो मुझे उम्मीद है आप सभी को अच्छा लगा, और अच्छा लगा है तो आप सब बहुत कंजूस हो, मैंने एक चीज़ देखा है, आप बहुत कंजूस हो, आप शेयर नहीं करते, हाँ, तो आपकी अगर हेल्प होती है तो ईमानदारी से आप शेयर ज़रूर करें, क्योंकि देखिए, हम्म, आप सब शेयर करेंगे तो लोगों की हेल्प होगी और साथ में मेरी भी हेल्प होगी। और लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। कोई भी प्रॉब्लम होता है वो कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जुड़ जाइए, क्योंकि ये वाला जो पाठ्यक्रम है हिंदी में वो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड मैंने करवा चुका हूं ऑलरेडी। और ये वीडियो मिलने के बाद आपको टेलीग्राम पे फिर से तीसरी बार ये जो पाठ्यक्रम हो टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करेंगे सीधे जुड़ जाएंगे, वरना आप टेलीग्राम पे लिख भी सकते हैं, ऑल म्यूजिक एग्जाम के नाम से टेलीग्राम है, ऑल म्यूजिक एग्जाम लिखोगे आ जाएगा, वहाँ से जुड़ जाइए। काफ़ी लोग वहाँ पे जुड़े हुए हैं, एक हज़ार से भी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा लोग वहाँ पे जुड़े हुए हैं। तो आप सब स्व इच्छा वो जुड़े हुए हैं। मैं आपके लिए कह रहा हूँ, अगर आपको वहाँ से नहीं जुड़ना आप तो फिर आप मत जुड़िए। आपको अगर वहाँ से नहीं जुड़ना, आपको अगर कोई प्रॉफिट नहीं होता तो वहाँ से आप निकल सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि आप पे दबाव है या कुछ ऐसा कुछ नहीं, आप अपनी इच्छा से वहाँ से जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। बाकी शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए। आज के लिए इतना ही। तो अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा और प्रिपरेशन के साथ ज़बरदस्त रहिएगा। तो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।